You should be sorry का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। You should be sorry का मतलब होता है कि आपको सॉरी होना चाहिए, यानी कि आपको खेद होना चाहिए या आपको इस चीज़ पर माफ़ी मांगनी चाहिए। यानी कि जैसे आप ये कहें कि आपने जो कहा है उसके बाद आपको खेद होना चाहिए, तो आप कह सकते हैं You should be sorry for what you said. You should be sorry for what you said. या अगर आप ये कहना चाहें कि आपको अपने व्यवहार पर खेद होना चाहिए, तो आप कह सकते हैं You should be sorry for your behaviour. You should be sorry for your behaviour. या अगर आप ये कहना चाहें कि यदि आपने किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है तो आपको खेद होना चाहिए या आपको माफ़ी मांगनी चाहिए, तो आप कह सकते हैं You should be sorry if you hurt someone's feelings. You should be sorry if you hurt someone's feelings.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।